हेलो फ्रेंड, स्वागत है dream job educational YouTube channel पे। आज की इस वीडियो में हम RRB ALP CBT1 का क्या सेफ स्कोर रह सकता है उसके बारे में जानेंगे। जैसे आपको पता है कि आज 29 को सारे शिफ्टों के एग्ज़ाम खत्म हो चुके हैं, पेपर का लेवल कैसा है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे और ये भी हम जानेंगे कितने नंबर आपने अगर सिक्योर किया है तो सी बी टी टू में आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आप सी बी टी टू का पेपर दे सकेंगे। ठीक है, यहाँ पर हर एक कैटेगरी का हम बताएंगे, यू आर हो, B C, W S, S C, S T. ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो देखिए, सबसे पहले आप यहाँ पर कुछ पॉइंट्स को जानना आपके लिए बहुत बेहद ज़रूरी होता है कि कट ऑफ कैसे बनता है। कट ऑफ के लिए आप उस सबसे फर्स्ट पॉइंट होता है आपका टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज़ कितनी है। तो यहाँ पास आपका टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज़ है अठारह हज़ार सात सौ निन्यानवे और आपको सी बी टी टू में कितने गुना बच्चों को लेना है, उसने लेना है पंद्रह टाइम्स बच्चों को सी बी टी टू के लिए क्वालिफाई होंगे। अब देखिए, जब इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो लगभग दो लाख इक्यासी हज़ार नौ सौ पचासी, दो लाख इक्यासी हज़ार नौ सौ पचासी स्टूडेंट सी बी टी टू का एग्ज़ाम देंगे। ठीक है, अब देखिए एक और पॉइंट होता है यहाँ पर सर डिफ़िकल्टी लेवल, पेपर का पेपर का लेवल कैसे था। तो इस बार का जो पेपर का लेवल था लगभग easy to moderate, easy to moderate था, moderate maximum easy to moderate था, कुछ ही शिफ्टों को छोड़ के कि वो टफ है, मॉडरेट टू टफ है। एक्चुअली टफ कोई भी शिफ्ट नहीं थी, मॉडरेट टू टफ थी। इसमें थोड़ा सा दिक्कत इस बात की कि मैथ और रीजनिंग का वेटेज बहुत ज़्यादा कर दिया था और जिसके कारण बच्चों को टाइम मैनेजमेंट करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी कि आपका एक घंटा में सेवेंटी फाइव क्वेश्चन थे, लगभग पैंतालीस से पचास क्वेश्चन मैथ रीजनिंग ही आ जा रही, तो बहुत बच्चों का पेपर पूरा कर भी नहीं पाए, यानी कि लास्ट क्वेश्चन तक ही नहीं कर पाए हैं। तो ये बड़ा फैक्टर है आपके कट ऑफ कम होने का। और थर्ड आपका जो होता है अटेंडेंस, ठीक है, कि आपकी अटेंडेंस कितनी थी। तो इस बार का अटेंडेंस काफ़ी अच्छा था, हर बार की अपेक्षा रेलवे के पास लगभग लगभग अस्सी से नब्बे परसेंट की अटेंडेंस थी। कहीं भी आप जाके देखिए किसी भी सेंटर से मैक्सिमम बच्चा प्रेजेंट था, इससे ऊपर भी हो सकती। तो ये तीन फैक्टर आप देखते हुए तो चलिए देखते हैं आप कट ऑफ क्या रह सकती है आपकी, तो हर एक कैटेगरी के लिए। देखिए यहाँ पास आप देख सकते हैं, देखिए you are candidate जो, अगर you are candidate, देखिए एक पॉइंट और याद कर लीजिए कि एक पोल करवाऊंगा मैं या फिर अपने चैनल में कम्युनिटी में जाके आप लोग उसमें अपना स्कोर से स्कोर क्या कि कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं एक्यूरेसी के साथ, क्योंकि यहाँ पर आपको नंबर तो पता नहीं, जब तक आंसर की नहीं आएगी तब तक आपको कंफर्म नहीं बता पाएंगे कि आपका कितने क्वेश्चन सही हैं कितने क्वेश्चन सही नहीं है। तो आप अटेम्प्ट बता सकते हो, वो भी हाई एक्यूरेसी वाले अटेम्प्ट, ये नहीं कि कुछ भी लगा के चले हैं वो वाला नहीं चाहिए। आप हाई एक्यूरेसी में कितने लगाए हैं बच्चे, तो यहाँ पैंसठ प्लस भी आप क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, पर वहाँ कितना फाइनल में आपके देखिए कितने रॉन्ग होंगे कितने सही होंगे। कई क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपको लगता है कि हाँ ये बहुत सही हम करके वो गलत हो जाते हैं सिली मिस्टेक के कारण। तो वो चीज़ आप कम्युनिटी बॉक्स में जाके वहाँ पास आप बता दीजिएगा आप कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं। सेवेंटी फाइव की बात चल रही है, ये कट ऑफ जो है मैं बता रहा हूँ आपका सेवेंटी फाइव में बता रहा हूँ, ये आउट ऑफ हंड्रेड नहीं है, सेवेंटी फाइव में है। तो इस बात को ध्यान दीजिए। तो जो आपका you are candidate अगर फोर्टी टू टू फोर्टी फाइव है, ये सफिशियंट है इस बार के पेपर के। देखिए लास्ट ईयर का की बात नहीं करेंगे क्योंकि लास्ट ईयर वैकेंसी भी इसकी डबल के आसपास ही थी, तीस हज़ार से प्लस थी वैकेंसी।
और उस समय उतना लेवल का कंपटीशन नहीं हुआ करता था। अब देखिए जितने ईयर आगे जाएंगे ना कंपटीशन आपका बढ़ता ही चला जाएगा। तो नेक्स्ट ईयर अगली बार जब आपकी वैकेंसी एलपी की आने वाली है तो उसका कंपटीशन और अच्छा होने वाला है। तो यहाँ पर यूआर कैंडिडेट अगर forty two forty five normalise marks की बात करें आउट ऑफ सेवेंटी फाइव में normalise marks forty two to forty five है तो इनका सी बी टी टू में होने के बहुत ही ज़्यादा चांस है। यहीं अगर ओ बी सी कैंडिडेट का देखें तो इनका अगर आपका फोर्टी टू फोर्टी थ्री है, फोर्टी चालीस नंबर भी आपने सिक्योर किया है, इससे ज़्यादा कट ऑफ जाने के चांस बहुत कम है, रेयर चांस है। यही ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट का देखिए अड़तीस से तिरालीस, एस सी पैंतीस से चालीस और एस टी की आप बात करेंगे तीस से पैंतीस लगभग अगर इनका आ रहा है तो आप लोग मेंस की तैयारी में लग जाइए, सी बी टी टू की तैयारी में लग जाइए, क्योंकि आपका रिजल्ट आने के बाद एक महीने का ही समय देगा तो तुरंत आप उसकी तैयारी नहीं कर पाएंगे कि उसमें आपका क्वालिफाइंग के लिए आपका टेक्निकल भी आएगा तो उसके लिए भी आपको देखना पड़ेगा। और क्या कि इसमें तो चलिए क्वालिफाइंग था किसी तरह से आप ले आए, चालीस ले आए, बयालीस ले आए, पर उसमें तो आपकी मेरिट बननी है, तो मेरिट जब बनेगी तो आपने उसमें अच्छे नंबर लाने की ज़रूरत है, तो आप उसी के लिए अभी से तैयारी में लग जाइए। यदि वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा अपने दोस्तों पे। मेन इंपॉर्टेंट बात, कम्युनिटी बॉक्स में जाके आप अपना नंबर शेयर कीजिए, उससे हमको एक और अच्छी एक्यूरेसी पता चले कि हाँ बच्चे कितना अटेम्प्ट कर रहे हैं। चलिए थैंक यू।